वापिस जाओ, वापिस जाओ, केजरीवाल वापिस जाओ, वापिस जाओ, वापिस जाओ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं दिल्ली तक, मैं हूं आपके साथ अनुराधा तंवर। ये जो तस्वीरें आपने देखी हैं ये दिल्ली के मुख्यमंत्री ARVIND KEJRIWAL जब पीड़ित परिवार से, यानी कि जो नौ साल की बच्ची की आ, मौत हुई है उसके बाद से जो तमाम तरीके के आरोप लगाए गए कि बच्ची का जो है वो मौत जो है वो संदिग्ध परिस्थितियों में हुई, बच्ची के साथ बलात्कार हुआ शमशान घाट में और उसके बाद बच्ची की हत्या कर दी गई और उसके बाद बिना माता पिता की रजामंदी के बच्ची का अंतिम संस्कार किया गया। उस पीड़ित परिवार से मिलने के लिए मुख्यमंत्री ARVIND KEJRIWAL पहुंचे थे, लेकिन जैसे ही केजरीवाल मंच पर चढ़े और वहां पर आ, बोलना शुरू कर रहे थे, उसके बाद मंच पर उनके साथ बहुत सारे लोग भी चढ़ गए, जिनमें कुछ उनके समर्थक भी थे और कुछ वहां पर जो लोग प्रदर्शन कर रहे हैं उनमें से भी कुछ लोग थे। और उसके बाद मंच धरधरा कर गिर गया, टूट गया और साथ ही साथ केजरीवाल भी मंच से गिर गए। हालांकि किसी को चोट नहीं आई। मुख्यमंत्री ARVIND KEJRIWAL जब पीड़ित परिवार से मिलने के लिए पहुंचे तो उनका जमकर विरोध हुआ, उनके खिलाफ नारेबाजी हुई, क्योंकि ये पूरा जो मामला है एक अगस्त का है और मुख्यमंत्री चार अगस्त को पहुंचे हैं पीड़ित परिवार से मिलने के लिए। उनके खिलाफ लोगों में नाराजगी थी क्योंकि विधायक भी आम आदमी पार्टी से ही हैं उस इलाके के, वीरेंद्र सिंह कादियान, लेकिन वो भी वहां पर पहुंचे नहीं थे अब तक। और उसके बाद जिस तरह से आ, सरकार की तरफ से कोई उन तक पहुंचा नहीं, इसके बाद केजरीवाल जब पहुंचे तो उनके खिलाफ वहां पर लोगों ने नारेबाजी की। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह से लोगों ने उनके खिलाफ अपना विरोध जताया और नारेबाजी की। लेकिन पीड़ित परिवार से मिलने के बाद मुख्यमंत्री ARVIND KEJRIWAL ने परिवार को दस लाख रुपए की आर्थिक मदद का ऐलान किया है। इसके साथ ही दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग करते हुए साथ ही साथ दोषियों को फांसी की सजा की मांग की। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि वो परिवार को, पीड़ित परिवार को अच्छे से अच्छा वकील मुहैया कराएंगे ताकि परिवार को न्याय मिल सके। लेकिन इसके साथ ही आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ARVIND KEJRIWAL ने केंद्र सरकार पर भी निशाना साधा और बातों ही बातों में ये कहा कि दिल्ली पुलिस को, यानी कि जो दिल्ली की सुरक्षा की जो जिम्मेदारी है वो दिल्ली पुलिस की है और सुरक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने की ज़रूरत है और इसके लिए दिल्ली सरकार भी केंद्र सरकार का साथ देगी पूरी जिम्मेदारी के साथ। क्या कुछ कहा दिल्ली के मुख्यमंत्री ARVIND KEJRIWAL ने, वो आपको सुनवाते हैं।
दिल्ली सरकार इस मामले में एक तो परिवार, उसकी अपनी बच्ची तो वापस नहीं आ सकती और जो परिवार के साथ अन्याय हुआ है वो बेहद दुखद है, उसकी भरपाई पूरी नहीं की जा सकती। लेकिन दिल्ली सरकार परिवार को दस लाख रुपए का मुआवजा देगी इसमें हम मजिस्ट्रियल इंक्वायरी ऑर्डर करेंगे और इस केस में दिल्ली सरकार सबसे बड़े से बड़ा वकील कोर्ट में लगाएगी ताकि दोषियों को कड़ी से कड़ी, सख्त से सख्त सजा दिलवाई जा सके। दूसरा, अपने दिल्ली में कानून व्यवस्था को ठीक करने की बहुत ज़रूरत है। कानून व्यवस्था में दुरुस्ती लाने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मेरी केंद्र सरकार से अपील है कि इस बारे में ठोस कदम उठाए जाएं और हम अपनी तरफ से उसमें पूरा सहयोग करेंगे। जो भी केंद्र सरकार हमसे कहेगी हम वो पूरा सहयोग करेंगे। लेकिन दिल्ली में, दिल्ली देश की राजधानी है, वहाँ अगर इस तरह की घटनाएं घटती हैं तो ये अच्छा मैसेज नहीं जाता, लोग असुरक्षित भी महसूस करते हैं।
तो दिल्ली कैंट के नांगल गांव में शमशान घाट के अंदर नौ साल की मासूम बच्ची के साथ जो दरिंदगी हुई है और जिस तरह से तमाम यहां पर आरोप भी लगाए गए, पुलिस पर भी, पुलिस के रवैये पर भी सवाल उठाए गए। शुरुआती दौर में देखा गया कि पुलिस ने मामूली धाराओं में केस दर्ज किया था, लेकिन उसके बाद पुलिस को जो है धाराएं बदलनी पड़ी और उसके बाद सवाल उठे कि पुलिस का रवैया क्यों सही नहीं था, पीड़ित परिवार के साथ क्यों नहीं था। उसके बाद जिस तरह से अब मुख्यमंत्री मिलने पहुंचे हैं, इसके अलावा कई और नेता वहां पर पहुंचे हैं। अब इस पूरे मामले ने राजनीतिक शक्ल भी ले ली है। दिल्ली एन सी आर से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए दिल्ली तक।